tata Sumo. Tata Sumo एक समय पर इंडिया की one of the best selling car में से थी और लोगों का भी इसे अच्छा रिस्पांस मिला। ये इंडिया की one of the most selling MPV में से एक थी। tata SUMO एकदम देसी मर्सिडीज जी वैगन लगती थी। tata SUMO इंडिया में 1994 में लॉन्च हुई थी, पर जैसे टाइम के साथ लोग अपडेट होते रहे, टेक्नोलॉजी अपडेट होती गई, सब कुछ अपडेट होते गया सिवाय tata SUMO के। इसके दो तीन बार फेसलिफ्ट वर्जन भी लॉन्च किए गए टाटा की तरफ से, पर उनमें कुछ ज़्यादा अपडेट नहीं किया था और tata SUMO तब थोड़ी पुरानी लगने लगी थी और लो सेल्स के कारण टाटा ने सुमो को अप्रैल 2019 में डिसकंटिन्यू कर दिया। पर अब कुछ खबरें ऐसी आ रही है कि टाटा अपनी न्यू जनरेशन tata SUMO पर काम कर रही है, तो इसी के बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना। बात करें इसके डिज़ाइन की तो new generation Tata Sumo Land Rover Range Rover के प्लेटफॉर्म पर बेस्ड होगी। साइड प्रोफाइल में देखने पर tata SUMO को एकदम नया टच दिया है। बैक साइड में आपको एकदम स्पोर्टी लुक दिखने को मिलेगा। tata SUMO टाटा की इम्पैक्ट 2.0 डिजाइन फिलोसॉफी पर बेस्ड होगी। ये एक रिएंडर इमेज है जो कि शो करता है tata SUMO का एग्रेसिव और बोल्ड डिजाइन। टाटा ने अपने सारे प्रोडक्ट्स को नया लुक और परफॉर्मेंस के साथ सेफ्टी भी दी है। tata SUMO हमेशा से ही एकदम रफ और टफ गाड़ी रही है और ये रिएंडर इमेज भी वही शो करता है कि आने वाली tata SUMO भी एकदम रफ और टफ होगी। इसका इंटीरियर पूरा चेंज कर दिया जाएगा सारे प्रीमियम फीचर्स के साथ। एक्सपेक्टेड है कि आपको इसमें हैरियर और सफारी जैसा सेम इंजन देखने को मिलेगा। इसमें आपको 2.0 लीटर का डीजल और पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन के साथ, जिसमें आपको 170 हॉर्स पावर और 350 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिलेगा। तो बात करें इसके प्राइस और लॉन्च डेट की, तो एक्सपेक्टेड है कि न्यू जनरेशन tata SUMO का एक्सपेक्टेड प्राइस होगा 8 to 12 lakh rupees ex showroom Delhi और एक्सपेक्टेड है कि ये 2022 की एंड या 2023 की स्टार्टिंग तक लॉन्च होगी। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको नई जनरेशन tata SUMO का डिज़ाइन कैसा लगा और वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।